नमस्कार, आप सुन रहे हैं radio हिंदुस्तान और मैं हूं आपके साथ आरजे अंजू। 27 फरवरी से लग रहा है होलाष्टक। मांगलिक कार्यों पर रहेगी रोक, भूल से भी अगर किया ये काम तो होगा भारी नुकसान। ज्योतिष शास्त्र के जानकारों का कहना है कि इन दिनों वातावरण में चारों तरफ नकारात्मक ऊर्जा का प्रसार काफी तेज हो गया है। हिंदू धर्म में फाल्गुन महीने में पड़ने वाले होली के त्योहार के दिन खूब धूमधाम रहती है। परंपरा के अनुसार होलिका दहन के अगले दिन होली का त्योहार मनाया जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि के दिन होलिका दहन किया जाता है और अगले दिन चैत्र माह की प्रतिपदा को होली का त्योहार मनाया जाता है। ज्योतिष के अनुसार होलिका दहन से आठ दिन पहले ही होलाष्टक आरंभ हो जाता है। यह समय अवधि कई कार्यों के लिए शुभ नहीं होती। ज्योतिष शास्त्र के जानकारों का कहना है कि इन दिनों वातावरण में चारों तरफ नकारात्मक ऊर्जा का प्रसार काफी तेज हो जाता है। होलाष्टक के अष्टमी तिथि से लेकर पूर्णिमा तक अलग अलग ग्रह दशाओं के कारण यह स्थिति बनती है। होलाष्टक में नहीं होता कोई मांगलिक कार्य। इस दौरान कई प्रकार के मांगलिक कार्यों को करना वर्जित माना जाता है। आठ दिन तक चलने वाले इस होलाष्टक का समापन होलिका दहन के साथ होता है। हालांकि इस बार होलाष्टक आठ नहीं बल्कि नौ दिनों का पड़ रहा है और यह 27 फरवरी से ही शुरू होगा। वहीं इसका समाप्त 7 मार्च शाम चार बजकर उनचालीस मिनट पर होगा। इसके अनुसार होला, होलिका दहन 7 मार्च को किया जाएगा। होलाष्टक पर भूल कर भी कुछ काम ऐसे हैं जो नहीं करने चाहिए। ज्योतिष के जानकारों के अनुसार होलाष्टक की अवधि में जनेऊ, विवाह, मुंडन समेत सोलह संस्कारों और सभी मांगलिक कार्यों पर पाबंदी लगा देनी चाहिए। इसके अलावा इस अवधि में किसी भी प्रकार की चल अचल संपत्ति, वाहन और आभूषण खरीदना शुभ नहीं माना जाता। ऐसे करने पर इनके अशुभ प्रभाव में वृद्धि हो जाती है और इसका खामियाजा भी भुगतना पड़ सकता है। होलाष्टक के नकारात्मक प्रभाव से बचकर रहने के लिए भी कुछ खास बातें होती है। इसके अलावा करियर में भी कुछ खास बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। ज्योतिष की जानकारों का मानना है कि होलाष्टक की अवधि में नौकरी बदलने से भी परहेज करना चाहिए। होलाष्टक का अशुभ या नकारात्मक प्रभाव कार्य क्षेत्र पर पड़ सकता है। करियर के अलावा व्यापार में भी होलाष्टक के दौरान कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। इन आठ दिनों में व्यवसाय में भी कोई नया उद्यम नहीं शुरू करना चाहिए। अगर ऐसा करते हैं तो व्यापार में इससे ज़्यादा नुकसान होने की आशंका बन जाती है। तो इसी के साथ मैं लूँगी अनुमति। करते रहिए काम और लेते रहिए प्रभु श्री राम का नाम। नमस्कार।